Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है और मैं हूं सुजीत। एक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस था और एक आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ। वो का मतलब 2020 के विधानसभा चुनाव का प्रेस कॉन्फ्रेंस और आज का मतलब आज 2024 के लोकसभा चुनाव का प्रेस कॉन्फ्रेंस। दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंस में vip के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकेश सहनी मौजूद थे, लेकिन दोनों में बहुत ही अंतर दिखा। 2020 के विधानसभा चुनाव के लिए जब प्रेस कॉन्फ्रेंस महागठबंधन का हो रहा था, उस समय बीच प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुकेश सहनी वॉकआउट कर गए और वो इसलिए कर गए क्योंकि उन्हें मन मुताबिक सीटें नहीं दी जा रही थी या सीटों का ऐलान नहीं किया जा रहा था। लेकिन आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में, लोकसभा के इस चुनाव के प्रेस कॉन्फ्रेंस में महागठबंधन की तरफ से, खासतौर पर RJD की तरफ से, अपने कोटे से RJD ने उन्हें तीन सीटें दी हैं, गोपालगंज, मोतिहारी और झंझारपुर। काफ़ी समय से ये अटकलें लग रही थी कि मुकेश सहनी किधर जाएंगे। मुकेश सहनी ने कई बार टाइम फ्रेम बता-, बताया कि नवंबर में हम बता देंगे कि कहाँ जाएंगे, दिसंबर में बता देंगे कहाँ जाएंगे। होते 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 चुनाव का ऐलान हो गया, लेकिन मुकेश सहनी किधर जाएंगे ये किसी को पता नहीं चल पा रहा था। लेकिन आज वो समय आ गया कि मुकेश सहनी की पार्टी vip अब महागठबंधन के साथ लड़ेगी। देखिए, महागठबंधन के साथ vip पहले भी लड़ चुकी है। 2019 का लोकसभा चुनाव जिसमें तीन सीटें महागठबंधन को मिली थी, लेकिन तीनों पर उनकी हार हुई थी। इस बार भी तीन सीटें मिली हैं, पर पिछले दो यानी कि 2019 के चुनावी समीकरण में और इस बार के चुनावी समीकरण में काफ़ी अंतर है। पर सवाल ये है कि आखिर महागठबंधन में जाने से, मुकेश सहनी की पार्टी के उसमें शामिल होने से महागठबंधन को कितना फ़ायदा होगा, ये एक बड़ा सवाल है। क्योंकि 2019 के चुनाव में इसका आकलन किया जा चुका है, ये देखा जा चुका है कि उस समय महागठबंधन में मुकेश सहनी भी थे और भी पार्टी के लोग थे जो अब एनडीए में है, जैसे उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी। ये दोनों उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम मांझी अब एनडीए के साथ हैं।
तो जो नौ साढ़े नौ परसेंट जो निषादों का वोट है, जिसका दावा करते हैं मुकेश सहनी, वो वोट क्या उनके साथ महागठबंधन में जाएगा? ये एक बड़ा सवाल है और इसी सवाल पर हम यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं। चूँकि अभी हम मौजूद हैं नवादा में और चुनावी यात्रा चल रही है Bihar Tak की, लगातार हम घूम रहे हैं, हर एक लोकसभा क्षेत्र में हम जा रहे हैं। तो उस सिलसिले में अगर देखा जाए तो कई जगह पर हमें लगता है ऐसा, जैसे नवादा में, नवादा की स्थिति जो है वो दूसरे जिलों से काफ़ी भिन्न है। यहाँ पर 2019 के चुनाव के बाद से जो स्थिति यहाँ पर बनी है उसमें कहीं से कोई उम्मीदवारों के बदलने का कोई असर यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। कहने का मतलब लगातार 2019 से यहाँ एनडीए के उम्मीदवार जीतते रहे, एनडीए का बीजेपी के उम्मीदवार जीतते रहे हैं। बीच पिछली बार एलजेपी के चंदन कुमार यहाँ से चुनाव जीते थे, उससे पहले 2009 में भोला सिंह बीजेपी से जीते थे, 2014 में गिरिराज सिंह जीते थे बीजेपी से, और इस बार विवेक ठाकुर चुनाव मैदान में है। उनका मुकाबला श्रवण कुशवाहा से है, RJD के हैं वो, लेकिन विनोद यादव भी हैं निर्दलीय के तौर पर। अब देखिए यहाँ पर राजबल्लभ यादव के परिवार का बड़ा वर्चस्व रहा है और ये नवादा का जो क्षेत्र है ये खास तौर पर भूमिहार और यादव बहुल क्षेत्र है और दोनों में, इन्हीं दोनों में लड़ाई होती है। लेकिन RJD की तरफ से इस बार पहली बार कुशवाहा पर दाव लगाया गया है, लेकिन कई गाँवों में हम लोगों ने कुशवाहा के गाँवों को भी देखा है, वहाँ का भी जायजा लिया है। तो स्थिति यहाँ पर बीजेपी के लिए काफ़ी कंफर्टेबल दिख रही है। ख़ासतौर पर हम औरंगाबाद की तुलना यहाँ से करें तो निश्चित तौर पर यहाँ पर स्थिति काफ़ी अच्छी है। पर विवेक ठाकुर को घूमने का भी बहुत ज़्यादा मौका इनको नहीं मिला है, क्योंकि विवेक ठाकुर तो यहाँ के हैं नहीं नवादा के, लेकिन फिर भी यहाँ के जो मतदाता हैं वो बाहरी उम्मीदवारों को भी सहर्ष स्वीकार कर लेते हैं। और ये हमने देखा है पहले के जो जिस प्रकार का ट्रेंड चला आ रहा है नवादा के चुनाव को लेकर हम देखते आ रहे हैं, तो निश्चित तौर पर बीजेपी यहाँ पर कंफर्टेबल स्थिति में है। लेकिन बात फिर वही मुकेश सहनी की, मुकेश सहनी के महागठबंधन में जाने से कितनी मजबूती मिलती है, ये एक बड़ा सवाल है। क्योंकि 2020 में जब वो महागठबंधन के प्रेस कॉन्फ्रेंस से निकलकर बाहर निकले तो वो एनडीए में चले गए और एनडीए में शामिल हो गए। वहाँ 11 सीटें मिली विधानसभा में उन्हें, और उसके बाद ग्यारह सीट मिलने के बाद उन्हें चार सीटों पर उन्हें उनके पार्टी के उम्मीदवार जीते, लेकिन चारों सीट जो है, जो चार विधायक थे बीजेपी ने तोड़ लिए। आपको पता है कहानी, मंत्री भी बनाए गए थे मुकेश सहनी और उनका मंत्री पद भी चला गया। तो ये तमाम टीस उनके अंदर है बीजेपी के खिलाफ। बीजेपी ने उनको अपने पाले में लाने के तम, के लिए तमाम कोशिशें भी की, उनको सिक्योरिटी भी दिया गया, वाई प्लस सिक्योरिटी भी उनको प्रदान की गई केंद्र सरकार के द्वारा, जिसको लेकर वो चलते भी हैं। लेकिन इसके बावजूद मुकेश सहनी ने एक बात जो कही थी पहले कि निषादों के आरक्षण की जो बात करेगा मैं उनके साथ जाऊंगा। हालांकि आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस तरह की बात सामने नहीं आई। बीजेपी के लिए उनकी शर्त ये जरूर थी और बीजेपी ने इस शर्त को शायद नहीं माना होगा या फिर सीटें कम दी होगी, तभी मुकेश सहनी जो है महागठबंधन की तरफ झुके। हालांकि महागठबंधन की तरफ झुकाव उनका पहले से था। उनके भाषणों को अगर देखा जाए, वो जगह-जगह पर उन्होंने जो बीच में जो अपना एक अभियान चलाया था, संकल्प यात्रा जो निकाली थी, उसमें बहुत जगहों पर वो लगातार बीजेपी पर और केंद्र सरकार पर हमले करते रहे हैं। तो निश्चित तौर पर मुकेश सहनी के आने से महागठबंधन को मजबूती प्रदान हुई है, इसमें कोई दोष राय नहीं है। पर देखना ये होगा कि जो निषाद जाति का वोट है वो कितना कन्वर्ट हो, हो पाता है, क्योंकि अति पिछड़ा वोट के अंतर्गत आता है वो, और अति पिछड़ा वोट बैंक पर कहा जाता है कि नीतीश कुमार और जेडीयू का ज़्यादा वर्चस्व है, तो उसको वो कितना तोड़ पाते हैं, ये इस चुनाव में स्पष्ट रूप से उभर कर सामने आ जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।